हेलो फ्रेंड्स, ये है हमारा गर्मियों में राहत पहुंचाने वाला ठंडा ठंडा मिल्क पाउडर, जो हमने घर के ही बेसिक चीज़ों से बनाया है और जिसको आप एक महीने तक रूम टेम्परेचर पे ही स्टोर करके रख सकते हैं। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए मैंने बादाम, काजू, पिस्ता, तरबूज के बीज, खरबूज के बीज और थोड़े से केसर के धागे और इलायची पाउडर ले लिया है। इसमें से मैंने किसी भी ड्राई फ्रूट को रोस्ट नहीं किया है। अब हम इनको कोर्सली चलाते हुए ग्राइंड करेंगे, कंटिन्यू नहीं चलाएं वरना इनका ऑयल रिलीज़ हो जाएगा। और ग्राइंड करने के लिए इनके साथ में मैं हाफ टेबल स्पून चीनी डाल रही हूँ, जिससे ये अच्छा सा फाइन पाउडर बनेगा और चीनी इसमें प्रिजर्वेटिव का भी काम करेगी। तो ये देखिए, ये अच्छा सा पाउडर बन चुका है एकदम फाइन। ये देखिए, बिल्कुल भी दरदरा नहीं है। और जो चीनी डाली है वो इसमें प्रिजर्वेटिव का काम करेगी। आप चाहें तो अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ज़्यादा चीनी डाल लें। तो अब हम इसको एक कांच के जार में डाल लेंगे। ध्यान रखें जार एयर टाइट होना चाहिए। और इसको हम कांच के जार में डाल के रूम टेम्परेचर पे ही रखेंगे, हमें इसको फ्रिज में रखने की ज़रूरत नहीं है। तो अब इसका फटाफट हम कूल कूल मिल्क भी बना लेते हैं। इसमें थोड़े से मैंने गुलाब की पत्तियां डाल ली हैं। तो चलिए अब मिल्क बनाते हैं। इसके लिए मैंने दो ग्लास एकदम चिल्ड दूध ले लिया है, जिसमें मैं ये दो टेबल स्पून पाउडर डालूंगी। और दो टेबल स्पून ही मैं इसमें मिश्री का पाउडर डालूंगी। आप चाहें तो चीनी डाल लें और अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल लें मीठा। अब इसको तो हम चंग कर लेंगे, आप चाहें तो आइस भी डाल लें। और ये मैंने सब एक टेबल स्पून सब्जा सीड ले ली थी, जिसको दस मिनट के लिए भिगो के रख दिया था। ये पाँच से दस मिनट में अच्छे से फूल जाती है। तो उसका पानी निकाल लेंगे सब्जा सीड का। और मैंने ग्लास में डाल लिए सीड्स। अब इसमें हम तैयार किया हुआ हमारा कूल कूल कूलर डाल लेंगे। तो बस ये हमारा एकदम कूलर वाला पाउडर भी तैयार है और कूल कूल हमारा मिल्क भी तैयार है। तो बस आप भी इसको फटाफट से बनाइए, इंजॉय कीजिए और गर्मियों को भगाइए और कूल कूल रहते हुए गर्मियों को इंजॉय कीजिए। Thank you.